मैं यहाँ पर बोधगया में हूँ। अभी jitan ram manjhi से बात की, उन्होंने कहा कि एनडीए की लहर है। यहाँ पर sarvjeet जी हैं जो कि आरजेडी के उम्मीदवार हैं और बिहार सरकार में मंत्री भी रहे हैं और आरजेडी के विधायक हैं बोधगया से। इस बार इनका कड़ा मुकाबला हो रहा है jitan ram manjhi के खिलाफ। jitan ram manjhi जी, जैसा कि मैंने पूछा sarvjeet जी कि दूसरी या तीसरी दफे लड़ रहे हैं, पहले आपके साथ थे, अब एनडीए के साथ है, कितनी कड़ी चुनौती है मांझी जी से आपको?
देखिए, जो अपने राजनीतिक जीवन में रंग बदलता है उसे कोई चुनौती नहीं होती, क्योंकि कलर अगर आप पानी में धोएंगे तो धुल जाएगा, तो जनता पानी से धोएगी। कलर बदलने वाले लोग बहुत ज्यादा राजनीति में नहीं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा सभा में jitan ram manjhi जी के सामने कि मैं चुनाव लड़ रहा हूं गया से।
अच्छा कहा उन्होंने, मैं तो बधाई देता हूं प्रधानमंत्री को कि बिहार में हजारों इंडस्ट्री लगा दिया उन्होंने, हर करोड़ों बिहारियों को उन्होंने नौकरी दे दिया, गरीबों को मकान दे दिया।
आइए इधर वोटर के बीच। हाँ,
अच्छी बात है। उन्होंने कहा है कि किस नाम पे उनको वोट मिलेगा, तो बधाई हो उनको, बधाई मैं देता हूं उनको।
हम्म, हम्म, ये लंबी कतार खड़ी है, मैं देख रहा हूँ, ये आपका बूथ है।
ये सब जनता मांग रही है रोटी, कपड़ा और मकान। देश के प्रधानमंत्री की बात सुन रहे हैं इन लोग और कह रहे हैं कि स्पेशल पैकेज कब मिलेगा, बिहार में इंडस्ट्री कब आएगी, नौजवानों को नौकरी कब मिलेगा, गरीबों के घर कब मिलेंगे।
लोग विकास की बात कर रहे हैं और देश की भी बात कर रहे हैं। मैं देख रहा था कुछ लोगों से बात,
देश, देश तरक्की कैसे करेगा? जब गांव तरक्की करेगा तो देश तरक्की करेगा, जब पंचायत तरक्की करेगा तो देश तरक्की करेगा, प्रखंड तरक्की करेगा तो देश तरक्की करेगा। जरा देश के प्रधानमंत्री बना बता दें, स्पेशल पैकेज क्यों मांगी जा रही थी? गांव की तरक्की के लिए, युवाओं को बेरोजगारी दूर भगाने के लिए। कहाँ दे दिया उन्होंने? हम जाकर के और कहीं कह देंगे कि हमारे नाम पे ऐसा कर दो, तो जवाब पूछते हैं ना जनता कि तुमने किया क्या। गया की जनता यही तो सवाल पूछ रही है। मैंने तमाम देश के मीडिया से आग्रह किया कि चचा भतीजा में तनी डिबेट करा दीजिए, लेकिन ये,
तो डिबेट के लिए तैयार नहीं हुए मांझी जी।
ये तो मैं पूछना चाहता हूं कि क्यों नहीं हुए। मैं चाहता था कि देश के प्रधानमंत्री ने जिले के लिए क्या किया, उन्होंने अपनी 40 साल की राजनीति जीवन में गया के लिए क्या किया और मैंने 17 महीने में क्या किया, मैं ये बताना चाहता था उनको, लेकिन डिबेट ही नहीं किए, तो जनता को फैसला करने दीजिए।
अच्छा, एक और सवाल यह है कि आपके पिता की हत्या हुई थी, उनके हत्या के बारे में जो भी जांच होनी थी वो हो नहीं पाई। क्या आपको लगता है आपको न्याय, आपको, आपको न्याय मिला अभी तक?
ये बिहार के मुख्यमंत्री बताएंगे, ये बिहार के मुख्यमंत्री को बताने
क्योंकि उस समय जब मैं देखता था 2010-11 में लालू जी आरोप लगाते थे, तब के स्पीकर, तब के, तब के स्पीकर, मेरा सवाल सुन लीजिए, तब के, तब के स्पीकर और आपके पार्टी के नेता।
आज आज भी वही, आज भी सुन लीजिए, आज भी सवाल सुन लिया मैंने, आप जवाब सुन लीजिए, सुन लीजिए जवाब। मैं आ रहा था सिक्किम से, मंगल पांडे जी और मुख्यमंत्री मुझे ट्रेन में मिल गए। मुख्यमंत्री ने कहा कि sarvjeet जी, आपको मैंने न्याय नहीं दिया मुझे आजीवन राजनीतिक जीवन में, अफसोस रहेगा। अब क्या बचा? जब मुखिया ने स्वीकार कर लिया कि मैं किसी दलित के बेटा को न्याय नहीं दे सकता, तो अब बचा क्या? कई आई विटनेस हैं, औरंगाबाद के एमएलए भी मेरे सामने थे।
आपको क्या लगता है को, कौन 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 शामिल थे आपके पिताजी के हत्या
सुन लिया जाए, जब मुख्यमंत्री जी ने कहा कि मैंने तुमको न्याय नहीं दिया, उस समय औरंगाबाद के एमएलए हैं अभी, वो भी खड़े थे।
में? कब कहा इन्होंने?
मैं जब आ रहा था सिक्किम से दो, दो तीन, दो ढाई साल पहले, उसके बाद जो शेरघाटी से पूर्व विधायक है वो भी सामने खड़े थे, रफीगंज के अशोक सिंह वो भी खड़े थे, सारे लोग खड़े थे।
कब, किस साल में?
सबके सामने मुख्यमंत्री ने स्वीकार किया, मैंने मान लिया कि मुख्यमंत्री कभी दलितों को न्याय नहीं देते, तो फिर बचा कुछ तो नहीं बचा।
कल चिराग पासवान को लेकर एक आपत्तिजनक वीडियो वायरल हुई, jitan ram manjhi जी ने ट्वीट किया, उसको मुद्दा बनाया गया है।
अगर जहां से आप इसमें क्या कहेंगे, अगर भीड़ है, भीड़ में अगर किसी व्यक्ति ने अगर कोई अभद्र भाषा का प्रयोग किया है तो वो दंडित होगा। ये भाईचारा का देश है, ये नफरत का देश नहीं है। और चिराग जी पढ़े लिखे होशियार हैं, उनको पता है राजनीति जीवन का इतिहास पता है उनको। उनको लोग भंजाने की कोशिश कर रहा है, ये जान लीजिए। उनके अगर पिता होते अभी तो हमेशा संविधान की रक्षा की बात करते। मैं जाऊंगा यहाँ से जीत के, उनको आग्रह करूंगा,
आश्वस्त हैं आप जीत को लेकर?
ये जनता को फैसला करना है। मैं कभी प्रधानमंत्री की तरह नहीं बोलता, हम हमेशा जनता पे भरोसा करते हैं और उनको फैसला के लिए छोड़ देते हैं। अगर मेरा अच्छा कर्म रहेगा तो जनता मुझे फैसला देगी, मेरा अच्छा कर्म नहीं रहेगा तो जनता मुझे फैसला नहीं देगी। मैं बैसाखी पे नहीं लड़ता हूँ।
ठीक है सर्वजीत जी, आपको हम ट्रैक करेंगे आगे भी, दिन भर हम यहाँ पर रहेंगे मौजूद बोध गया में। और आपने वोट डाल दिया अपना, चलिए
थोड़ा दूर आ जाते हैं अभी लोग।
ठीक है। उम्मीदवार है यहाँ से और इनकी लड़ाई है, सीधी टक्कर है jitan ram manjhi जो कि बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री हैं।